हेलो दोस्तों, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम लोग जो है EVS का जो है EVS का क्या देखेंगे, Practice set देखेंगे, या जो हमारा पेपर जो 2022 में हुआ था उसका पूरा सोल्यूशन हम लोग आज देखेंगे, ठीक है। तो आप लोग CTET का आंसर की मेरे ख्याल से आई होप, मैं आशा करता हूँ कि मिला लिए होंगे। और जो हम लोगों से पढ़े थे, कुछ बच्चों का 120, कुछ लोगों का 125, 125 प्लस नंबर आए हुए हैं, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा लग रहा है जो है पढ़ा के कि हाँ कुछ बच्चों ने कमेंट किया कि मेरे इतने सर आए हैं, तो बहुत अच्छा लगा जो है, ठीक है। जो लोग मुझसे पढ़ें जो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का, जो आप लोगों ने मेरी मेहनत जो मैंने किया था उस पर आप लोग खरे उतरे, ठीक। चलिए आज का एक क्वेश्चन नंबर कौन सा है, क्वेश्चन नंबर हम लोग देखेंगे एक सौ इक्कीसवां। क्वेश्चन नंबर कौन सा है, 121। बताइए 121 का पहला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि ध्रुव तारा कहलाता है। बताइए जो ध्रुव तारा होता है वो कहा जाता है कौन सा, पूर्वी तारे को, उत्तरी तारे को, दक्षिणी तारे को या पश्चिमी तारे को। 121 का राइट। तो जो हमारा ये हमारा क्या गया, ये हमारी पृथ्वी हो गई, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, भूमध्य रेखा हो गई, ठीक है। जीरो डिग्री पे हमारी क्या होती है, भूमध्य रेखा, ठीक। कौन सी होती है, भूमध्य रेखा या इक्वेटर रेखा। और क्या होती है, फिर इसके नीचे एक रेखा होती है जिसको साढ़े तेईस डिग्री पे बोलते हैं, ठीक है। साढ़े तेईस डिग्री उसको होती है हमारी कौन सी, मकर रेखा, ठीक। कौन सी होती है, मकर रेखा, ठीक। इसके ऊपर एक कौन सी होती है, वो भी साढ़े तेईस डिग्री पे ही होती है, वो कौन सी होती है, वो उसको बोलते हैं कर्क रेखा, जो भारत को दो बराबर भागों में क्या, क्या करती है, बांटने का काम करती है, ठीक। इस वाले पोल को क्या बोलते हैं, उत्तरी ध्रुव, ठीक है, उत्तरी, उत्तरी ध्रुव, ठीक है। क्या बोलते हैं, उत्तरी ध्रुव। इस वाले नीचे वाले के जो 90 डिग्री पे होते हैं इसको बोलते हैं दक्षिणी ध्रुव। क्या बोलते हैं, दक्षिणी ध्रुव, ठीक है। क्या बोलते हैं, दक्षिणी ध्रुव, ठीक है, दक्षिणी ध्रुव। और इसको क्या, जो ध्रुव तारा होता है उसी का बोलते हैं ध्रुव तारा, उसे उत्तरीय तारा बोलते हैं। क्या बोलते हैं, उत्तरी, जो उत्तर में होता है, ठीक है, उत्तरी तारा, ठीक है, उत्तरीय तारे, ठीक है। तो इस तरह से हमारा क्या जाएगा, सी पार्ट हमारा क्या होगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से देखिए आप, मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री, भूमध्य रेखा जीरो पे, सब मेरा समझाने का मतलब था, ठीक है। आप लोगों को समझ में चीज़ें आई होंगी। तो इस तरह से सी पार्ट इसका क्या हो जाएगा, बहुत ही बेहतरीन। और जो लोग कमेंट में लिख रहे हैं सी पार्ट, सी पार्ट बहुत ही अच्छे, शाबाश। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 122। बताइए 122 क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 122 कह रहा है भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब स्टार्ट हुआ था। तो भारत में जो प्रोजेक्ट टाइगर है वह स्टार्ट हमारा कब हुआ था, तो 1973 में जो है प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट हुआ था, ठीक है। कहाँ, 1973 में जो हमारा क्या हुआ था, प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट टाइगर, ठीक है, प्रोजेक्ट टाइगर, ठीक है जी यार। और हाथी प्रोजेक्ट एलिफेंट कब हुआ था, प्रोजेक्ट या प्रोजेक्ट हाथी या एलिफेंट जिसको बोलते हैं, तो यह उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, ठीक है। कब हुआ था, उन्नीस सौ बानवे में, ठीक, उन्नीस सौ बानवे में। कहाँ से यह स्टार्ट हुआ था, तो उस समय हमारा कौन किस जगह, तो जिम कार्बेट नेशनल पार्क। कहाँ से, Jim, Jim Corbett, Jim Corbett national park, national park जो हमारा कहाँ पड़ता है? उत्तराखंड में, ठीक है, यूके उत्तराखंड में। अब इसका नाम बदल के क्या कर दिया गया? रामगंगा नेशनल पार्क। क्या कर दिया गया? रामगंगा नेशनल पार्क, ठीक है, राम, क्योंकि इसके बीचों बीच से रामगंगा नदी क्या करती है? फ्लो करती है। तो इस तरह से हमारा राइट आंसर क्या जाएगा? बी पार्ट, ठीक। चलें आगे, मैं डिटेल से बताने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आपकी सारी चीज़ें क्या हो जाए, याद हो जाएँ आपको, ठीक है। चलिए आगे बताइए, कान्हा, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में है? जो कान्हा नेशनल पार्क है वह कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में, ठीक है। अब आइए मध्य प्रदेश के बारे में थोड़ा सा यहाँ हम लोग देख लेते हैं, एमपी के बारे में, ठीक है। एमपी, एमपी जो हमारा हो गया, इसकी राजधानी कैपिटल कहाँ है? तो भोपाल है, ठीक है। कौन है? भोपाल है। इसके सीएम कौन है? मामा जी हैं, ठीक है, मामा आप लोग, ठीक। और यहाँ के जो है बताइए, और इसे सोया प्रदेश, एमपी को सोया प्रदेश भी कहा जाता है, सोया प्रदेश, ठीक है, सोया प्रदेश भी कहा जाता है, ठीक है। वनों क्षेत्रफल के हिसाब से, क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे ज़्यादा वन है, सबसे ज़्यादा वन है, सबसे ज़्यादा वन पाए जाते हैं, ठीक है, सबसे ज़्यादा वन, ठीक, क्षेत्रफल के हिसाब से। और बताइए, सबसे ज़्यादा जो क्या है बताइए, और क्या है यहाँ पे सबसे ज़्यादा, जल्दी बताइए एमपी में और क्या है, बताइए फटाफट एमपी में और कुछ बताइए एमपी के बारे में। चलिए इतना ही रहने दीजिए, आगे चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आप बताएंगे कौन सा, 124 बताइए। लखनऊ समझौता 1916 के किन दो किसके किसके मध्य हुआ था? सोच लीजिए आपका ईवीएस कितना अलग है, ठीक है, ईवीएस पूर्ण रूप से अलग है, ठीक है, आप कंपेयर मत करिए CTET वालों से इसको जो है। लखनऊ समझौता जो 1916 में हुआ था, 1916 में जो लखनऊ समझौता हुआ था वह किसके किसके बीच हुआ था? नरम दल और गरम दल के बीच में हुआ था, नरम दल और प्लस गरम दल के बीच में भी हुआ था, ठीक है, गरम दल और किसके, हिंदू और किसके, कांग्रेस और मुस्लिम के बीच भी हुआ था। इसमें तो दोनों ऑप्शन होना चाहिए, कांग्रेस एंड मुस्लिम दोनों के बीच में हुआ था, ठीक है, इसमें दोनों ऑप्शन में दे दिया था। तो इस पर सभी जो बच्चों ने सी और डी दोनों किसी किसी को भी मारा होगा तो उसको फुल मार्क्स मिला होगा, ठीक है। 124 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, लेकिन ज़्यादातर सी ही, सी सबसे सटीक आंसर होना चाहिए, ठीक है, सी, ठीक है। I hope, मैं आशा करता हूँ। तो लखनऊ हमारा कहाँ पड़ता है? तो लखनऊ हमारा यूपी में पड़ता है, ठीक है। अब यूपी के बारे में थोड़ा बता दीजिए, यूपी में जो विधानसभा की है, बीएस का मतलब विधानसभा, कितनी सीटें हैं? तो 403 सीटें हैं, ठीक है। विधान परिषद जिसको बोलते हैं, विधान परिषद की बीपी, विधान परिषद की कितनी सीटें हैं? तो 100 सीट है, ठीक है। लोकसभा की कितनी सीटें हैं? एलएस का मतलब लोकसभा हो गया, कितनी सीटें हैं? 80, ठीक। और लोकसभा हो गया। राज्यसभा की, राज्यसभा कितनी सीटें हैं? 31 है। सीएम कौन है बता दीजिए? माननीय श्री योगी आदित्यनाथ जी और गवर्नर आनंदीबेन पटेल। सारी चीज़ें याद होनी चाहिए, ठीक, डिटेल से पढ़ना तभी मज़ा आएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे 125, 125 क्वेश्चन नंबर 125 जंगली गधों का अभ्यारण्य कहाँ पे है? तो ये हमारा कहाँ पे है? गुजरात में है, ठीक है, कहाँ पे है? गुजरात में, गुजरात, ठीक है, गुजरात। इसकी कैपिटल कहाँ है? गांधीनगर है। कहाँ पे है कैपिटल? कहाँ है? गांधीनगर है, ठीक है।
रण का कच्छ भी यहीं पे है, रण, रण का कच्छ कहाँ पे? गुजरात में। यहीं पे हमारे क्या पाए जाते हैं? जंगली गधे पाए जाते हैं, ठीक है, गुजरात में ही जंगली गधे पाए जाते हैं। शोभनाथ का मंदिर कहाँ है? ये भी हमारा कहाँ? गुजरात में। शोभनाथ, शोभनाथ का मंदिर, शोभनाथ का जिसको सत्रह बार लूटा गया था, ठीक है। और बताइए शोभनाथ का मंदिर। और नरेंद्र मोदी विश्व का सबसे बड़ा stadium, Narendra Modi stadium, Narendra Modi stadium, Narendra Modi stadium, stadium विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम है, ठीक है, वो भी हमारा कहाँ? गुजरात में ही है। और बताइए स्टैचू ऑफ यूनिटी, इस स्टैचू, स्टैचू ऑफ यूनिटी ये हमारी कहाँ पे? ये भी हमारी कहाँ? गुजरात में है, ठीक है। साधु वेट द्वीप पे स्थित है, ठीक है। किसकी? सरदार वल्लभ भाई पटेल, सरदार, सरदार वल्लभ भाई पटेल की। किसकी है? सरदार वल्लभ भाई पटेल के। इनको क्या कहा जाता था? एकता, भारतीय एकता का जनक कहा जाता है, एकीकरण का जनक कहा जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल को, ठीक है। इतना मैं डिटेल से बता रहा हूं, तो आप लोग प्लीज़ शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बताइए क्वेश्चन नंबर 126, कार्बन डेटिंग संदर्भित करता है किसे? प्राचीन, प्राचीन पट्ट पर लिखने के लिए कार्बन का प्रयोग, प्राचीन स्थलों में मौजूद हड्डियों का या सामग्रियों की आयु का मापन, चट्टानों की शक्ति का मापन या इनमें से सभी। तो 126 का जो राइट आंसर आ जाएगा वो हमारा बी आ जाएगा, ठीक है। कार्बन डेटिंग से जो स्थलों को मौजूद हड्डियों एवं सामग्रियों की आयु का क्या किया जाता है? मापन किया जाता है। आगे बताइए 127, संविधान सभा कब, संविधान सभा ने कब राष्ट्रीय गान को अपनाया? तो संविधान सभा ने राष्ट्रीय गान को कब अपनाया? 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया। कब अपनाया गया? 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गान को क्या कर लिया गया था? अपना लिया गया था। तो बी पार्ट हमारा क्या आ जाएगा? राइट आ जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, बायोमैग्निफिकेशन जो होता हमारा बायोमैग्निफिकेशन है, बताइए क्या हो? कंप्यूटर द्वारा चित्र के आकार में वृद्धि, जीव के आकार में वृद्धि, समय के साथ ऊतक में विषैले पदार्थों की बढ़ती सांद्रता या इनमें से सभी, बताइए या इनमें से सभी। तो कौन सा राइट आंसर हो जाएगा 128 का? तो 128 का राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? सी, समय के साथ ऊतकों में विषैले पदार्थ की जो वृद्धि होती है उसको बोलते हैं बायोमैग्निफिकेशन, ठीक। आगे चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे 129। बताइए 129 क्या कह रहा है कि जैवमंडल का अजैविक घटक नहीं है। मतलब एक क्या जैवमंडल में क्या होते हैं? एक जैविक घटक होते हैं, एक क्या होते हैं? जैविक होते हैं, एक क्या होते हैं? अजैविक होते हैं, एक क्या होते हैं? अजैविक होते हैं, ठीक है। एक क्या होते हैं? अजैविक। जिसमें, जिसमें जीवन पाया जाता है वो जैविक होते हैं, जीवन पाया जाता है उसमें जैविक, जिसमें जीवन नहीं पाया जाता है, जीवन नहीं पाया जाता वो अजैविक होते हैं, ठीक है। कवक हो गया, मृदा, फास्फोरस, प्रोटीन, करा अजैविक घटक नहीं है, तो कौन सा अजैविक घटक नहीं है बताइए? तो हमारा मृदा भी हो गया, मृदा भी इसके अंतर्गत आता है, फास्फोरस भी आता है, फास्फोरस भी आता है और प्रोटीन भी आता है, प्रोटीन भी आता है। तो कौन सा नहीं है? उनतीस का बताइए, एक सौ उनतीस का राइट आंसर हमारा कवक क्या है? एक लिविंग है। क्या है? कवक क्या है? एक लिविंग है। तो इस तरह से हमारा राइट आंसर क्या आ जाएगा? ए पार्ट, ठीक, ए पार्ट क्या आ जाएगा? राइट आ जाएगा, ठीक। चलें आगे, नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन नंबर 130 बताइए। क्वेश्चन नंबर 130 क्या करा? क्वेश्चन नंबर 130 कह रहा है कि ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ पे है? 130 का राइट आंसर हमारा कहाँ आ जाएगा? एम्स्टर्डम में, ठीक है, एम्स्टर्डम में, ठीक है। क्या है? एम्स्टर्डम। नागासाकी कहाँ पड़ता है? नागासाकी में 9 अगस्त जो हमारा डी पार्ट है जिसका नाम है क्या? नागासाकी, नागासाकी, नागासाकी हमारा कहाँ पड़ता है? जापान का एक शहर है, ठीक है, जापान का एक शहर है। यहीं पे जो नौ अगस्त, 9 अगस्त 1945 को, 9 अगस्त 1945 को क्या परमाणु बम किसके द्वारा गिराया गया था? किसके द्वारा? यूएसए अमेरिका के द्वारा गिराया गया था। और 6 अगस्त को हमारा हिरोशिमा पर गिराया था, गया था, ठीक है, याद रहेगा ना। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन आप बताएंगे 131, 131 क्या करा? निम्न में से कहाँ आर्सेनिक द्वारा जल प्रदूषण सर्वाधिक है? मतलब जल का प्रदूषण सर्वाधिक आर-, आर्सेनिक बिहार में, उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में या पश्चिम बंगाल में? तो सबसे ज़्यादा जो आर्सेनिक से जो है जल प्रदूषण कहाँ पे होता है? 131 का राइट आंसर हमारा कहाँ? पश्चिम बंगाल में, ठीक है। आर्सेनिक से सबसे ज़्यादा जल प्रदूषण कहाँ होता है? और म-, पश्चिम बंगाल में, पश्चिम बंगाल मतलब वेस्ट बंगाल जिसको बोलते हैं। यहाँ पे बताइए, यहाँ पे हमारे सुंदरी वृक्ष पाए जाते हैं, सुंदरी, सुंदरी वृक्ष पाए जाते हैं, ठीक है, सुंदरी वृक्ष पाए जाते हैं, ठीक है। सबसे बड़ा डेल्टा जो है, सबसे बड़ा डेल्टा हमारा कौन सा? गंगा यम, गंगा ब्रह्मपुत्र का, गंगा एंड ब्रह्मपुत्र का, ठीक है, ब्रह्मपुत्र का, ठीक, याद रखिए गंगा एंड ब्रह्मपुत्र का डेल्टा है। और यहाँ की जो सीएम कौन है? ममता जी हैं, ठीक है, ममता, ममता बनर्जी जी, ठीक, कौन है? ममता बनर्जी जी हैं, ठीक है। और बताइए, और under water metro, under water metro, under water metro जो चलाई गई वो भी कहाँ चलाई गई? कोलकाता में ही चलाई गई, ठीक है, याद रखिएगा सारी चीज़ें। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन आप बताएंगे 132, 132 क्या करा है कि भारत में पश्चिमी घाट के दक्कन शुष्क, शुष्क है क्योंकि रेड शैडो प्रभाव, उच्च, उच्च तुंगता प्रभाव, निम्न दाब प्रभाव, दाब प्रभाव क्या है बताइए। 132 का, तो 132 का राइट आंसर रेड शैडो प्रभाव, क्या है? रेड शैडो प्रभाव। चलिए 133 बताइए, वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम पारित किया गया था, कब किया गया था? जो वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम है वह कब पारित किया गया था? तो 1972 में वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम क्या किया गया था? पारित किया गया था। तो ये पार्ट इसका भी हमारा क्या आ जाएगा? राइट, वन्य, वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम सही है या फिर गलत है बताइए जल्दी। 133 का राइट आंसर क्या आ जाएगा? ए पार्ट बिल्कुल सही है, ठीक है। नेक्स्ट बताइए, वायुमंडल की ऊपरी, जो वायुमंडल की ऊपरी सीमा पर प्रति इकाई क्षेत्र में प्राप्त होने वाली सौर विकिरण कहलाती है सौर स्थिरांक, सौर ऊर्जा, सूर्य ताप या उष्मा बजट। तो 134 का राइट आंसर क्या है? सौर स्थिरांक कहलाती है। क्या कहलाती है? सौर स्थिरांक। नेक्स्ट बताइए 135, किस देश के संविधान में मौलिक कर्तव्य लिया गया? जो मौलिक कर्तव्य हमारे हैं, मौलिक मौलिक कर्तव्य कर्तव्य जो हैं उनकी संख्या कितनी है? ग्यारह है, ठीक है, कितने हैं? ग्यारह है। किस भाग में है? भाग जो है वो भाग फोर्थ के क में है, ठीक है, फोर्थ के का आर्टिकल कौन सा? 51 का का है। अनुच्छेद कौन सा है? 51 का का है। तो ये किससे लिए गए हैं बताइए? यूएसएसआर से। कहाँ से लिए गए हैं? 115 का राइट आंसर हमारा, 135 का राइट आंसर हमारा डी पार्ट आ गया, यूएसएसआर से, मतलब रूस से। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आप बताएंगे, क्वेश्चन नंबर कौन सा? क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे 136, सर्वाधिक जैव विविधता हमारे जो देश में कहाँ पाई जाती है? जो हमारा ये रहा मैप, ठीक है, ये जहाँ पे सबसे ज़्यादा वर्षा होती है तो हमारे केरल वाले जिसको बोलते हैं पश्चिमी घाट, क्या बोलते हैं? पश्चिमी घाट, ठीक है, पश्चिमी, पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट पे जो है यहीं से क्या आता है? मानसून, मानसून स्टार्ट होता है, ठीक है, जून के महीने में। और सबसे ज़्यादा जैव विविधता जो है हमारे देश में जो है पाई जाती है कहाँ पे? फूलों की घाटी या शांत घाटी या सुरमा घाटी या दोरांग। तो फूलों की घाटी या शांत घाटी बताइए, शांत कहाँ पे होती है? 136 का। तो हमारी शांत घाटी जो हमारी कहाँ पड़ती है? केरल में। कहाँ पड़ती है? केरल में, ठीक है, केरल, ठीक। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन बताएंगे, क्वेश्चन नंबर आप एक सौ सैंतीस बताइए, L P G, L L P G liquefied petroleum gas इसका फुल फॉर्म होता है। संदर्भ में असत्य है, नीले ज्वलन में जलने वाली है, उच्च उष्मीय ताप एक स्वच्छ ईंधन है, मीथेन उत्सर्जन करने वाला है। तो बताइए कौन सा राइट हो जाए? एक सौ सैंतीस का राइट आंसर हमारा डी, असत्य है, ठीक है, मीथेन नहीं उत्सर्जित करता है, ठीक। नेक्स्ट बताएंगे, एक पारिस्थितिकी तंत्र के घटक हैं उत्पादन व उपभोक्ता, जैविक तथा अजैविक पौधे, तो हमारा क्या जाएगा? डी पार्ट सबसे सटीक आ जाएगा। एक सौ अड़तीस का राइट आंसर क्या जाएगा? सॉरी सॉरी जैविक एवं अजैविक पारिस्थितिकी तंत्र का घटक पूछा है ना, तो जैविक एवं लिविंग एंड नॉन लिविंग। चलिए देखिए मकर रेखा का भी मैंने बताया था, ठीक है, मकर रेखा, देखिए मकर रेखा के बारे में क्वेश्चन आ ही गया, ठीक है, थोड़ा सा गोल तो बना नहीं, इसको मैं कैंसिल करता हूँ, फिर से मैं ले लेता हूँ सर्किल ही, ठीक। चलिए देखिए सर्किल रहा आप लोगों के सामने, ठीक, ये रहा सर्कल। अब बताइए इसमें जो ए वाली रेखा होती है ना, जो बीच से जाती है उसको, और ये जो साढ़े तेईस डिग्री पे जाती है और इस साइड साढ़े तेईस डिग्री पे, ठीक, तो इसको साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री और इस साइड साढ़े तेईस डिग्री। अभी मैंने लिखा था ये तो बीच वाली जो जीरो डिग्री होती है भूमध्य रेखा होती है, भूमध्य रेखा, ठीक है, भूमध्य रेखा, और इसको बोलते हैं कर्क रेखा, ठीक, कर्क रेखा, इसको क्या बोलते हैं? मकर रेखा, ठीक है, इसको बोलते हैं साउथ पोल मतलब दक्षिणी ध्रुव, इसको बोलते हैं नॉर्थ पोल, ठीक है, ऊपर क्या होता है? नॉर्थ होता है, ठीक। तो एक कर्क रेखा हमारी किधर होती है?
तो क्या पूछा, मकर रेखा, मकर रेखा हमारी क्या साउथ पोल में है, ठीक है, साउथ पोल में, तो साढ़े तेईस डिग्री साउथ, साढ़े तेईस डिग्री साउथ कहाँ लिखा गया, तो ए पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, राइट आ जाएगा, ठीक, तो ए पार्ट क्या हो जाएगा, राइट। चलिए आगे चलते हैं, एक सौ चालीस बताइए, इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग किसने किया था, तो एजी टांसले साहब ने किया था। कौन किया था, एजी टांसले, बी पार्ट हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट बताइए एक सौ इकतालीस, जो घास भूमि परितंत्र के खाद्य श्रृंखला में सबसे उच्च स्तर उपभोक्ता होता है, सबसे उच्च उपभोक्ता स्तर होता है, बताइए एक सौ इकतालीस का, तो हमारा क्या होता है, मांसाहारी होता है। आगे बताएंगे, वायुमंडल की प्रमुख स्तर से पृथ्वी से सबसे पास जो होती है परत कौन सी होती है, तो हमारी कौन सी होती है, सबसे नीचे कौन सी होती है, बताते जाइए। यहाँ पे हमारा कौन सा होता है, क्षोभ मंडल होता है, क्षोभ मंडल। फिर उसके बाद कौन सा होता है, समताप होता है, ठीक है, समताप मंडल, ठीक है। फिर कौन होता है, मध्य, मध्य मंडल। फिर कौन सा होता है, आयन, आयन। फिर कौन सा होता है, वाय, ठीक है। टोटल पांच मंडल हैं, ठीक है। तो जो सम क्षोभ मंडल जो अर्थ के सबसे पृथ्वी मतलब अर्थ के सबसे समीप कौन सी है, तो हमारा क्षोभ मंडल है। तो इस तरह से हमारा बी पार्ट क्या आ जाएगा, राइट आ जाएगा। क्षोभ मंडल में मौसम संबंधी जितनी घटनाएं होती हैं सारी, बादल का गरजना, बादल का बनना, बारिश का होना, ये सभी हमारे किसमें होते हैं, क्षोभ मंडल में। समताप मंडल में हमारी ओजोन लेयर पाई जाती है और यहीं भी हमारे वायुयान उड़ाए जाते हैं, ठीक, याद रहेगा ना। चलिए आगे चलते हैं, फटाफट देखते हैं एक सौ तिरालीस का, भारतीय संसद द्वारा जैव विविधता अधिनियम कब पारित हुआ, तो दिसंबर दो हज़ार दो में। मैंने कई बार इस क्वेश्चन को बताया, ठीक है, एक ग्यारह दिसंबर दो हज़ार दो को। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ कौन सा, एक सौ चौवालीस बताती है, निम्नलिखित में से कौन सी कृषि भार करने की प्रक्रिया पर्यावरण संरक्षण में से सहायक है, शिफ्टिंग, जैविक, ग्लास हाउस में पौधे लगाना या उपज वाली किस्में की खेती करना, बताइए कौन सी सबसे महत्वपूर्ण है। तो एक सौ चौवालीस का राइट आंसर आप बताएंगे तो जैविक खेती सबसे महत्वपूर्ण, जो क्या होती है प्रदूषण भी कम करती है और सबसे बेटर होती है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, अम्लीय वर्षा से संबंधित है, अम्लीय वर्षा में किसके से संबंधित है बताइए, तो इसमें H two S O four, H two S O four plus H N O three, इन दोनों की वर्षा क्या कहलाती है, अम्लीय वर्षा कहलाती है, ठीक है। अम्लीय वर्षा, अम्लीय वर्षा, अम्लीय वर्षा के कारण ताजमहल का रंग क्या हो रहा है, पीलापन आ रहा है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर सल्फ्यूरिक एसिड, तो क्या आ जाएगा, सल्फ्यूरिक एसिड। तो हमारा बी पार्ट क्या आ जाएगा, एक सौ पैंतालीस का क्या आ जाएगा, बी पार्ट हमारा राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बताएंगे आप लोग, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का आशय क्या होता है, वर्ल्ड वाइड फंड क्या था बताइए, एक सौ छियालीस का राइट आंसर क्या आ जाएगा, B, world, world wild life fund होता है, ठीक। फूलों की घाटी अवस्थित है तो उत्तराखंड में है, फूलों की घाटी कहाँ है, उत्तराखंड में अवस्थित है, कहाँ पे है, उत्तराखंड में। नेक्स्ट चलते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आप बताएंगे एक सौ अड़तालीस, ठीक, एक सौ अड़तालीस, भारत में निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी का मुख्यालय से प्रदूषण के मापन की है, तो बताइए केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, कौन सा है, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड है, ठीक है, ये हमारा बी पार्ट। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट, ये आज के हमारे लास्ट क्वेश्चन है दोनों, इन दोनों क्वेश्चन के बारे में बताइए। क्वेश्चन नंबर उनचास, कोटोपैक्सी एक जागृत ज्वालामुखी है जो कहाँ पे, कोटोपैक्सी हमारा कहाँ पे पड़ता है, तो ये हमारा जो है एंडीज पर्वत, एंडीज पर्वत ये हमारी कहाँ पे पड़ती है, विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है, एंडीज है, जो हमारी कहाँ पड़ती है, दक्षिणी अमेरिका में, ठीक। कहाँ पड़ती है? दक्षिणी अमेरिका में, ठीक, दक्षिणी अमेरिका में पड़ती है कोटोपैक्सी, ठीक, दक्षिण अमेरिका में, ठीक। ये हमारा कौन सा द्वीप, हमारे टोटल महाद्वीपों की संख्या कितनी है? सेवन है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट बताइए, तिब्बत की सांगपो नदी भारत में किस नाम से जानी जाती है? तो ब्रह्मपुत्रा नदी के नाम से जानी जाती है, जो जिसकी लंबाई उनतीस सौ, लगभग उनतीस सौ किलोमीटर है और यह भारत में ब्रह्मपुत्रा के नाम से जानी जाती है। अरुणाचल प्रदेश में यह दिहांग के नाम से जानी जाती है, ठीक है, दिहांग के नाम से। और इसी नदी पे विश्व का सबसे बड़ा, विश्व का, विश्व का सबसे बड़ा, विश्व का सबसे, सबसे बड़ा नदी द्वीप जो हमारा, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप जो हमारा कौन सा है? माजुली स्थित है। कौन सा है? माजुली स्थित है, ठीक। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय हिंद, जय भारत।